बुद्ध कोरोना वाइरस का भे और उसका जनेसिस यानि कि उसकी उत्पति जो उसका जनेसिस है वो किस तरह से काम करता है और बुद्ध ने कैसे बताया कि भे कैसे उत्पन होता है अगर आपने बच्चपन में मदारी देखा हूँ जो गाउं गाउं में और शहर शहर में चोट चोटी कस्पों में आता था दिन के समय एक खेल दिखाता था चुकि मैंने मदारी को बहुत अच्छी तरह से देखा है और बड़ा पास से उसका बच्चपन में अध्धन भी किया है मदारी एक जोला लेके आता है एक लड़का उसके साथ होता है एक डंडा होता है और एक थैला होता है उस सबसे पहले आके डंबरू बजाता है डमरू बजाके क्योंकि उसके आवाद दूर तक जाती है क्याई बार वो बांसरी भी बजाता है और फिर वहाँ सारे बच्चे और जो बड़े बुड़े या जो लोग काम पर नहीं जाते वो सब घेरा बनाके उसके चलाओ तरफ इकटे हो जाते है एकटा होने के बाद जो मदारी है पहले छोटी मोटी बड़ी हरकते करता है ऐसी हरकते हैं जिससे बच्चों को बड़ी हसी आती है और लोगों को बड़ी हसी आती है खेल तमासा उसके बात करने का जो तरीका होता है वो इतना प्यूरिफाइड होता है इतना बैतरीन होता है इतना मैनेज किया इतना एक्सपर्ट होता है जो अच्छे अच्छे एंकर को मात दे दे वो कमाल की प्रिदिवा उसके अंदर होती है बोलता भी बहुत अच्छा है और शब्दों का जो हेर फेर और जो उसके रटे हुएं वो कमाल के होते है अपनी मीठी मीठी बातों से हसी मजाकी बातों से वो सबका दिल बहलाता है और सबको हसी में के माहुल में लेके आ जाता है उसके बाद वो दिखाता है काला जादू काला जादू में वो उस बच्चे को जमीन पर लिटाता है और उसके उपर एक काला कपड़ डालता है फिर होता है असली खेल अब वो भै पैदा करता है अपनी बातों में और बातों में भै को आता है और लोगों से पूचता है क्या इस बच्चे को जानसे मार दो, इसको खतम कर दो लोग डरे हुए होते हैं, मने करते हैं, फिर वो कुछ तेजी से कुछ ऐसे सब्स में बोलता है जो भै पैदा करने वाले होते हैं, और जब वो भै का पूरा माहौल पैदा कर देता है तो कहता है कि मैं इस बच्चे को अब पूरी तरह से अपने वस्मे कर चुका हूँ और मारूंगा और वो उस बच्चे की कपड़े में लेटे हुए बच्चे की तलवार से उपर से गर्दन काटने का एक नाटक करता है बच्चे सारे भैबित हो जाते हैं उनको लगता है कि इसने वास्ता में गर्दन काट दी है वो गर्दन को हिला डुला कर भी देखाता है तो गर्दन ऐसे लगती है जैसे निर्जी पड़ी हुई है सारे बच्चे सारे लोग उसके बिलकुल पास में आ जाते हैं जो उसमें जाल फैका है उसमें फच जाते हैं और सारे भैसे ग्रस्त हुए नहीं हुए वो कहता है कि बच्चा बापिस आएगा नहीं आएगा सब अपने अपने हाथों को खोल दो तो वो सबसे अपने हाथ खुलवाता है फिर वो ताली बजबा के देखता है कि कितना दम अभी आया है कितने डरे हुए है भैके कारण और खुशी के कारण लोग ज़्यादा ताली बजाते हैं तो वो ताली की intensity और ताली की आवाज को मापता है जब वो देखता है कि पूरा मजमा, पूरा महौल, पूरी भीड उसके वश में आ गई, उसके काबू में आ गई तब वो अपना कटोरा और जोला निकालता है और लोगों से कहता है कि इस बच्चे के लिए मैं बापिस ले के आऊंगा जो तुम्हें देना है इसको दो तो जिसके पास 5 का सिक्का, 10 का सिक्का या 20 का सिक्का, जो भी सिक्का उससे में चलता था जो होता है उदेता है और सारा पैसा लेने के बाद में अभी उसकी मांग ये पूरी नहीं हुई, क्योंकि उसका उदस से पैसा कमाना है, वो रोजी रोटी का काम करता है तो जा ओ बच्चो अपने अपने घरों से आटा लेके आओ और फिर बच्चे भागे भागे जाते हैं, आटा लेके आते हैं खेल तमासा वो पूरा करता है और उसको बच्चे को जोड़के दिखाके और वहां से चला जाता है मदारी को एक एक बात का पता होता है कि कब लोगों में भै व्याप्त हुआ है कब भै का महुल आया है कब वो डर रहे हैं कब फियर चारों तरफ फैल गया है कितनी ताली बजाई कब हाथ खोले कब नहीं खोले मैं बच्पन में इसको देखता था तो मैं मदारी को बहुत ध्यान से देखता था बच्चे को ध्यान से देखता था और जब वो हाथ खोलने को कहता था तो मैं हाथ नहीं खोलता था चुकि किसी को दिखाई न देश नहीं मैं पीछे हाथ बांद लेता था और हाथ बांद के मैं देखता रहते हैं था था कि क्या मेरे हाथ बांदने से ये बच्चा जीवित होगा या नहीं होगा मेरे हाथ बांदने से ये हाथ खोलने से कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि वो खेल उसका मनोवग्यानिक है इस मनो विज्ञानिक खेल के, इस मनो चिकस्ता खेल के, इस माइंड के खेम के, या मन के विज्ञान के, या मन के वियाना के क्योंकि पारी पुरानी भासा में इसको वियाना बोलते हैं, मन का विज्ञान, मन का वियाना, यानि कि चैत्सिक वियाना भगवान बुद्ध ने पूरी की पूरी जो साइंस है वो सारी मनोवज्ञान के उपर किये उन्होंने मन का धन किया है कि मन सरीर को कैसे चलाता है मन सरीर को कैसे कंट्रोल करता है मन सरीर को कैसे जकरता है और मन सरीर को कैसे खोलता है क्योंकि भै जो आता है वो मन में आता है और फिर मन में आने के बाद में बच्चा ताली बजाए या ना बचाए या उसको पैसे दे दे या उसको आटा दे दे या उसका काम करे या वो जो भी कहे उसके वसमें आता है वैसा ही वो कहता है क्योंकि बीच बीच में मंदारी कैयों को फटका भी लगाता रहता है कि तुम खड़े हो जाओ, तुम उठ जाओ, तुम बैठ जाओ और लोग उसकी बात को ऐसे मानते हैं जैसे वो उनका बाप, उनका पिता या उनका सब कुछ है क्योंकि लोग इतने जादा भे में जड़ जाते हैं, जगड जाते हैं ये भे का विग्यान या भे का मनो विग्यान सारा का सारा बुद्ध ने अभी धम पीतक या सुत पीतक में एक एक इसपष्ट बताया हुआ है जिस पर Artificial Intelligence भी आज की डेट में बहुत तीजी से काम करती है कि कैसे मन काम करता है मन की साइंस को बताने वाले वो पहले और सबसे बड़े विग्यानिक रहें उसके बाद लोगों ने मनो चेकिसक या मनो विग्यान की डिग्रिया लेनी सुरू की है मेरे पिता धम का बड़ा अधन क्या करते थे वो धम सिकाते भी थे हम उनसे धम सीखते भी थे लगबग 19 साल पहले की बात है 19-20 साल पहले की जब उनकी मिट्टू होने लगी तो वो मिट्टू चुकि अस्टाल में हो रही थी चोटा भाई भी डॉक्टर है तो मैंने उनकी मिट्टू को अपनी आँखों से बिल침 कास देखा क्योंकि मैं पास تھा छोटा भाही था बड़े भाई नहीं थे तो उनको बड़े भाई के आने का इंतियार थे सुबह उनोंने कहीं भी दिया था कि बड़े भाही को बुला लो क्योंकि उनको पता चल गया था कि आभास आज उनका सायद सरीर शांत हो जाएगा तो उधर उनकी मिर्टू हो रहे है और वो सांस लेने के लिए बार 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 कोशिस कर रहे हैं तब ये एक आवाज आती है जो हमारे पिताजी के एक दोस्त रहे हैं वो कहते हैं अपनी पत्नी से के जाओ गंगा जल ले आओ पत्नी भागी भागी जाती है और हम चूकि आशों में सरावोर थे इसलिए हमने ध्यान ने दिया वो पत्नी उनकी जो है गंगा जल लेके आती है पानी लेके आती है और वो चम्मस से पानी मुह में डालते है पानी मुह में डालने के कुछ दिर बाद उनकी सांस खतम हो जाती है यानि उन्होंने उनके मुह में गंगा जल कहके वो पानी डाल दिया उनकी आखों में लगबग आशु आये जो मैंने देखे थे समझ में नहीं आया क्योंकि पूरी जीवन भर जो उन्होंने पढ़ाया कि गंगा जल नहीं डालना चाहिए या ऐससे कुछ नहीं होता है उसका था या बड़े बिटे को नहीं देख पाए उसका था या मिर्तु को प्राप्त हो रहे थे उसका था ये तो वही जाने मगर मुझे एक बात समझ में आई कि विक्ती जब मरता है तो उस समय उसके आसपास के सारे लोग बुलकुल हैंडिकेप्ट हो जाते हैं उस भे में व्याप्त हो जाते हैं यानि वो जो मिर्तु होती है मिर्तु के माहौल में वो स्थब्द हो जाते हैं उनकी बुद्धी काम करना बंद कर देती है और वहाँ पर कोई भी आदमी कुछ भी करे वो उसका विरोध नहीं करते है हमें विरोध करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ये एक विश्य हो सकता है मगर چونकी मिट्दू का भै और मित्दू का महौल इतना कमाल का होता है कि वहां आदमी की जो बुद्धी है काम करना बंद कर देती है चुकि पेरे परिवार में डॉक्टर हैं तो मैंने उनसे पूछा कि पानी डालने का क्या है उन्होंने बताया कि पानी ट्रैकिया में डालते हैं ताकि सांस का आना जाना आसानी से हो जाए और मैंने फिर बाद में धन भी किया तो ये पाया है कि ये हमारी ही परंपरा यानि बुद्ध की भारत की पुरानी परंपरा है ये जानके मुझे कोई ज़्यादा परिशानी नहीं हुई फादरों को हो सकता है कि हुई हो या नहीं हो मेरा कहने का मक्सद यह था कि मिर्टू के समय वो भी संसकार कर डालता है आदमी जो पूरे जीवन जिनका दुरोध होता है यानि कि उस समय वो आदमी बिल्कुल वैरनेरवल होता है उसके लिए बिल्कुल संभव होता है और वो उसको कर देता है ऐसा भैका और ऐसा मिर्टू का माहौल चारोतरफ होता है एक अर्थी में मैं गया जहां मेरे एक जो मेरी पतनी है उनके पक्ष की एकर्थी थी वहाँ पर वो लोग आए वो चुकि वो रादव स्वामी लोग है और नाम देब को मानने वाली लोग है तो वहाँ जो डैड बोड़ी थी उस पर जिसने जो कह दिया वहाँ कोई बोलने वाला था नहीं वो वैसा ही मान लिया बाद में वो निगमबोद घाट लेके गए तो जहां उस क्रिया कराने वाले ने जैसा बोल दिया वैसा सबने मान लिया और लगबग 600 रुपे का क्रिया करण होता है और 7000 रुपे वो कई सारे दुनिया बर के चार्ज लगा के वो लेते हैं जब वहां हड़िया लेने आते हैं अस्थिया लेने आते हैं बची हुई उस समय वो 3-3,000 रुपे ले लेते हैं क्योंकि लोग भै के माहल में मिर्टू के माहल में अपनी जेब पैसे दे के बलाट टालते हैं उनका मन बड़ा खराब होता है तो दो बातें बहुत important भगवान बुद्ध ने बताईं जो बुद्ध का मन विज्ञान है उसमें बताईं कि बहुत ज़्यादा खुसी हो या बहुत ज़्यादा दुख हो क्योंकि खुशी के समय वी जब शादी होती है या बया होता है या बटरे होता है तो लोग को घोड़ों पे भी पैसे लगाते हैं पैसे बिखेर बिखेर के ना नासते हैं वार वार के नासते हैं और किसी को कुछ भी खुशी में दे देते हैं गिफ्ट बढ़ते हैं खुब अराब सराब पैसा खर्च करते हैं उस समय पैसी की value नहीं होती जिसने जो मांगा उसको वो दे दिया जितना है दे दिया तो खुशी और महौल में जो मन होता है वो extreme पर होता है यानि कि वेदनाय जो होती है अच्छी वेदनाय या दुखत वेदनाय दोनो extreme पर होती है उस समय बुद्धी काम करना बंद कर देती है और जो मदारी है वो उसी समय का इंतिजार करता है अभी जो करोना का भेच आज तरफ चल रहा है इसमें बहुत सारे छोटे बड़े मदारी निकल के आ गए है जो test kit है वो महंगी हो गई है जो pp kit है वो महंगी हो गई है दवाए महंगी हो गई है खाने के समान महंगे हो गई है सबजी वाले भी थोड़ी बहुत सबजी बेकार सेकार दे कर छोटी दे कर क्योंकि लोग उनके पास जानी रहे आनी रहे जो home delivery है उसमें भी कुछ महंगा है इसके इलावा बड़े भी खेल चल दे है जहां supply यहां बहुत बड़ी बड़ी है वहां भी महंगा हो गया है पैसे का लेंदेन महंगाई खोग चल लही है देश हित की बात कम है देश को लूटने की या देश के आपात काल में पैसा बनाने की बात बहुत ज़्यादा है ये दुनिया में लगवक सभी देशों में चलती है जब युद्ध की इस्तिती होती है या महामारी की इस्तिती होती है या कोई आपदा की इस्तिती होती है सबसे पहले मार्किट ब्लैक में चला जाता है लोग उसको सामान को एकटा कर लेते हैं जरूत बंद आदमी के पास सामान नहीं पहुंचता, लोग जरुष से ज़्यादा अपने घर में इखटा कर लेते हैं, जो सक्षा में, जो गरीम हैं बिचारे, उनके पास में रोज मर्रा का भी सामान नहीं पहुंच पाता, एक तो उनके काम बंद हो जाते हैं, उनके पास पैसे नहीं और नहीं उनके पास इनफॉर्मेशन होती है, नहीं उन्हें इतनी समझ होती है कोई आपात का लाने वाला है, तो थोड़ा बहुत इखटा कर लिया जाए, ये इस्तिती बड़ी भ्यावक और बड़ी खतनाक होती है, किसी ऐसे देश के लिए जो देश भाई चारे पर चलता हो, या डेमोकरिटिक केस हो, क्योंकि कुछ लोग इस मजबूरी का फाइदा हमें साथ से उठाते रहें, ये बलकुल देश दुरों के बरावरे काम हैं, और देश दुरों से भी जाता, खतनाक और घटिया माना जाता है, और होता है, इससे उत्पन संतान या इससे बड़ी हुई संतान या इससे कमाया हुआ पैसा, कभी भी उस व्यक्ति को फल नहीं दे सकता, क्योंकि वो पैसा महामारी में, या महामिट्व में, या महापरिशानी के अंदर, देश में विरोध के समय कमाया हुआ पैसा होता है, इसलिए वो पैसा उनकी संतानों में हम ऐसा नुकसान ही देता है, ऐसा बुद्ध ने सिद्ध करगे बताया, नियम बताया, साइंस बतायी इसके बारे में, जो कोरोना का डर है वो डर सच है, सच इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर कोरोना महामारी है, जो पैंडेमिक है वो बहुत ज़्यादा महामारी का रूप ले ले चुकी है, इसलिए साथधान रेने की बहुत ज़्यादा, जैसा डॉक्टर बताते हैं, डॉक्टर का समूं बताते हैं या जैसा सरकारी आदेस आता है उसको सेक्षर अगर आप पार्म करेंगे तो कॉरोना के भैसे और कॉरोना के ड़र से निकल जाएंगे अगर आप अपना दिमाग लगाएंगे अपना सोचेंगे या आपको लगेगा कैसा कुछ नहीं है तो आप जो पुरानी महामारियां हुई है उनको पढ़ लीजिए उनको सुन लीजिए बहुत सारी वीडियो आ रही है करोडों की तादात में लोग दुनिया में महामारी में मरते हैं ये अब तक के इत्यास में ऐसी महामारी है जिसको देश कंट्रोल कर रहे हैं, लोग जानकारी से इसको बच रहे हैं और बचा रहे हैं ये महामारी पूरीते से खतम हो सकती है अगर आप जानकारी का सही इस्तमाल करें तो अगर आप जानकारी का सही इस्तमाल नहीं करेंगे तो दिक्तत हो जाएगी मगर दूसरा जो इसका पहल हुए है वो ये है कि जो लोग अपने घरों में बंद हैं वो बहुत दिनों बाद बंद हुए है भारत की पुरानी परंपरा रही है कि तीन महिने तक लगबख सब लोग तीन से चार महिने तक सब लोग अपने घरों में बंद रहते हैं जब वर्सा वास होता है जब वर्सा आती है वर्सा वास बोलते हैं जिसको बारिश के दिनों में बोला जाता है जो असारी पूर्णमा से आरम होती है और कत्तिक पूर्णमा तक चलती है उस दोरान में चार महिने के लिए सारा जीवन भारत में ठहर जाता था क्योंकि कीडों क जरन और प्रजन स्टार्ट होता था लोग अपने पैरों से कीडे और मकोडों को नहीं माना चाहते थे रास्ते कच्चे होते थे उस समय भिक्कू और भिकुणिया निकल जाते थे और वो बिहारों में जाके रुकते थे वहाँ जाके जो गाओं आसपास लोग होते थे वो पढ़ने के लिए आते थे पूरे तीन-चार मेने पढ़न पढ़न का कारेकम चलता था इसलिए भारत के लोगों को वस्सावास को याद करती वे क्योंकि ये उनके जीन में है ऐसा ही जैनियों के अंदर भी होता था जो जैन समाज है उसके अंदर भी वस्सावास होता है बलकर जैन समाज में वस्सावास बुद्ध के पहले होता था बुद्ध ने जैन समाज से ही इसको अड़ोट किया है और लिया हुआ है इसमें अपना काम करने के आप सकता है जैसे आप पहले करते थे उस समय को याद कीजिए जब प्रकरती अपने आपको ठीक करती थी और लोग अपने घरों में रहके शांती से अपना काम करते थे तो मन को शांत नहीं छोड़ते थे या तो वो विपस्थना करते थे विपस्थना साधना तपस्या या तप इध्यान या मेडिशन तो मेडिटेशन करने के लिए आपको आना पाना आप सीख सकते हैं आप विपस्थना.org गेफसाइट पे जाएंगे या एप में जाएंगे व बाई एसन गोईन का दोआरा बहुत बड़िया विपस्थना साधना सिखाई जाती है घर वैठे आप विपस्थना साधना करेंगे तो आपकी जो एंग्जाइटी है जो आपकी परिशानी है वो 100% दूर हो जाएगी इसके लावा आप पैंटिंग का काम या लिखाई का काम writing का या पढ़ने का काम या वीडियो बनाने का या speech देने का या पोश्ट बनाने का या घर में बच्चों को कुछ सिखाने का या कोई और language सीखने का या घर का साफ सफाई का इतने सारे काम है singing का, गायन का, कलाकारी का निरत्य का, इतने सारे काम है वो सारे काम आप कर सकते हैं, आपका time pass होगा परिवार में आप एक दूसरी की रिचु जा सकते हैं, क्या रूट-řूची किसकी है, किसका क्या interest है और वो किस-किस में परंगत है मिल जो बढ़ा सकते है इसके लावा फॉन आपके पास है फॉन बे आप दुनिया वर से बात कर सकते है जिनके पास फॉन नहीं है उनके पास में बात करने के लिए मना ही नहीं है अपनी बालकॉनी से खड़े हो के आप बात कर सकते हैं वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और सबसे बहतर काम रहेगा कि इस समय आप दान कीजिए क्या दान देना है आपने आपने जो गरीब लोग हैं जो अक्षम लोग हैं उनके लिए पैसा या उनके लिए खाना दान करना है और जो सक्षम लोग हैं उनके लिए धमदान करना है प्रकरती के वारें बात करना है प्रकरती के वारें बताना है अपने वारें बताना है और अपने स्वास्थे को देखना है आप घर पे रह के एक्स्राइज भी कर सकते हैं घर के काम में हाथ बटा सकते हैं समय बहुत आसानी से निकल जाता है क्योंकि भारत में 3-4 महने तक एक साथ रहने की हर साल वसावास में तुरानी परंपरा रही है यह प्रंपरा इसलिए ही बनाई के थी ताकि वाता परण में जितने भी जो विजीवल और इनिविजीवल यानि कि जो जीव दरसे हैं और जो अदरसे जीव हैं वह अपना परजन कर सकें और वो हमें कोई नुकसान न पहुचाएं और हम भी उनको कोई नुक्सान ना पहुंचाएं इसलिए आप ये जो कॉरोना का डर है इसको निकाल दीजिए ये डर हवा से आता है और हवा में ही चला जाता है कोई नुक्सान आपको नहीं होगा आप सरकार के सारे नियमों को डॉक्टर्स के सारे नियमों को पालन करें धन्यवाद आप सुआगाद धन्यवाद धन्यवाद भीजी को डेंड़ाद वेयाद के लिए अाहत है झाल श्याद झाली थालन करें घ्टने कटने की अईवाद थाया थाप है ये ताल